नेशनल कॉन्फ्रेंस ने मैक्सिमम टाइम Jammu Kashmir में हुकूमत की है और उन्होंने भी कभी पहाड़ियों की सपोर्ट खुलकर नहीं की, जब हालांकि पहाड़ी कबीले के लोग उनको वोट करते रहे, उन्होंने हमेशा हमें votebank की तरह पहली बार पहाड़ी कबीले के एक लीडर को नुमाइंदगी दी है, कैंडिडेट बनाया है, अपना प्रत्याशी बनाया है कि वो इलेक्शन तो लड़े, जीत हार बाद में डिसाइड होगी, पहले इलेक्शन लड़ने के लिए तो खड़ा हो। अठारह लाख वोट है इस कॉन्स्टिट्यूंसी में, तो क्या पीडीपी को, नेशनल कॉन्फ्रेंस को या आज़ाद साहब की पार्टी को कोई पहाड़ी कैंडिडेट नहीं मिला?
25 मई से लोकसभा इंतखाबात पुंछ राजौरी अनंतनाग सीट पर शुरू होने जा रहे हैं। उससे पहले एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। उससे पहले पहाड़ी एसटी फोरम की बात करें तो उसने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अपनी पार्टी को सपोर्ट किया है। जिस तरीके से गाइडलाइंस आई थी भारतीय जनता पार्टी की जानिब से, और भारतीय जनता पार्टी ने यह ऐलान किया था कि हालांकि उन्होंने अपना कैंडिडेट जो है वो तीन सीटों पर Jammu Kashmir के नहीं उतारा, लेकिन Jammu Kashmir अपनी पार्टी को उन्होंने हिमायत दी है। तो इसी पर आज बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पहाड़ी ट्राइब एसटी फोरम के executive member advocate Gurdev Singh Thakur. बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। कुछ अरसे पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें पहाड़ी कल्चर फोरम जो है उसकी जानिब से ये कहा गया कि भारतीय जनता पार्टी ने अपना कैंडिडेट नॉमिनेट नहीं किया तो हम किसी भी जो कैंडिडेट जिसकी हिमायत करने को भारतीय जनता पार्टी बोलेगी हम नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा वादा सिर्फ कैंडिडेट को वोट देने का हुआ था। लेकिन आज जो है पहाड़ी ट्राइब एसटी फोरम ने हिमायत जो है Jammu Kashmir अपनी पार्टी को दी है। तो क्या लगता है कि पहाड़ियों के बीच में कुछ स्प्लिट्स बने हुए हैं, पहाड़ियों के बीच में इस बात पर इत्तफाक नहीं है कि किस तरीके से जिस तरह पहले से वादा हुआ था कि हम एहसान का बदला एहसान देंगे, अब ये एहसान का बदला एहसान इस तरह वापस किया जा रहा है पहाड़ी कबीले की जानिब से?
पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। देखिए, आपको पता है कि पहाड़ी ट्राइब एसटी फोरम ने पिछले तीन साल में जिस तरह से पहाड़ी कबीले के लिए एक मूवमेंट लड़ी, एक जद्दोजहद की स्टेट लेवल पे, सेंटर लेवल पे, और हम अपनी जद्दोजहद में कामयाब रहे। हम सेंट्रल गवर्नमेंट को ये बताने में, उनको कन्विंस करने में कामयाब रहे कि पहाड़ी लोग शेड्यूल्ड ट्राइब डिज़र्व करते हैं, और छः फरवरी को बजट सेशन में हमारा बिल पास हो गया। आज हमारे लोगों के पास शेड्यूल्ड ट्राइब के सर्टिफिकेट हैं। उससे पहले हम ये कहते रहे हैं हर फोरम से, जितने भी पहाड़ी कबीले की फोरम हैं, जितने भी <clears throat> जिस जगह से भी हमारी आवाज़ उठी, हमने यही कहा कि जो पार्टी हमारे साथ इंसाफ करेगी, हमारा हक हमें देगी, हम उसके साथ खड़े होंगे।
उन्नीस अप्रैल को लास्ट डेट थी नॉमिनेशन की अनंतनाग राजौरी सीट पे, जो कि सात मई को पोलिंग होनी थी तीसरे मरहले में। उन्नीस मई शाम तीन बजे तक हमने इंतज़ार किया। हमें पूरी उम्मीद थी, हम वादा बंद थे कि भाजपा का कैंडिडेट हमारी सीट पे होगा और हम उसे सपोर्ट करेंगे और जिताकर पार्लियामेंट में भेजेंगे। <clears throat> लेकिन उन्नीस तारीख तक जब कैंडिडेट नहीं आया तो उसके बाद पहाड़ी ट्राइब एसटी फोरम ने, हमारी स्टेट एग्जीक्यूटिव बॉडी है, डिस्ट्रिक्ट बॉडीज़ हैं, तहसील में बॉडीज़ हैं, ब्लॉक लेवल पे, पंचायत लेवल तक हमारी बॉडीज़ हैं। हमने पिछले उन्नीस के बाद आप लगा लें कि पंद्रह दिन, सोलह दिन अपने ही लोगों से बात की कि हमें क्या करना चाहिए। चूँकि हमारा बीजेपी का कैंडिडेट नहीं आया, हमारा साढ़े पाँच लाख से ज़्यादा प्लस वोट है इस सीट पे, तो वोट तो हमने करना है। तो फिर हमने ये देखा कि जो पार्टियां मैदान में हैं, एक अपनी पार्टी है जिसके कैंडिडेट ज़फ़र मन्हास साहब हैं, एक नेशनल कॉन्फ्रेंस है जिसके कैंडिडेट मियाँ साहब हैं, पीडीपी के कैंडिडेट मैडम हैं और आज़ाद साहब के भी एक कैंडिडेट हैं। अगर आप पीछे माजी में देखें, अपना इतिहास उठाकर देखें, तो इन तीनों पार्टियों ने हमारी मुखालफत की है। जब भी हमारी फ़ाइल आगे बढ़ी है तो इन्होंने कहा कि पहाड़ी कबीले को एसटी स्टेटस नहीं मिलना चाहिए। तो हम ना तो आज़ाद साहब को सपोर्ट कर सकते थे, ना ही नेशनल कॉन्फ्रेंस को और ना पीडीपी को। आपको याद होगा कि पीछे जब हमने अपनी इस डिमांड की सपोर्ट में एक शुक्राना यात्रा, धन्यवाद यात्रा निकाली थी, तो उसके खिलाफ एक ट्राइबल मार्च भी निकाला गया और वो जो ट्राइबल मार्च निकालने वाले लोग थे वो सारे आज पीडीपी में हैं। उस वक्त हमारे एक जो स्टेट एग्जीक्यूटिव बॉडी मेंबर आसान मिर्ज़ा साहब थे, वो हमारे साथ थे पहाड़ी फोरम में, और दूसरी तरफ तालिब चौधरी साहब, आप जानते हैं उनको, वो थे। तो पीडीपी ने आसान मिर्ज़ा को नोटिस देकर उनको पार्टी से बाहर निकाल दिया, उनके खिलाफ एक्शन लिया गया, लेकिन तालिब चौधरी के खिलाफ कोई एक्शन लिया गया, वो आज भी पीडीपी की कंपेन कर रहे हैं। तो ये दोहरा रवैया पीडीपी का रहा, पहाड़ियों के साथ अलग और गुज्जर कम्युनिटी के साथ अलग।
तो वो कौन लोग हैं जो अब पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी में शमूलियत अख्तियार करें? हालिया में ही जो है कुछ शख्सियात ने जो
मैं मैं आप मैं उसी बात पे आ रहा हूँ। तो ये पीडीपी का दोहरा रवैया रहा कि एक अगर कम्युनिटी का किसी लीडर ने अपनी कम्युनिटी की बात की तो उसको पार्टी से बाहर कर दिया और दूसरी कम्युनिटी की बात की तो उसको साथ में रखा। यहाँ तक बात रही नेशनल कॉन्फ्रेंस की, तो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने मैक्सिमम टाइम Jammu Kashmir में हुकूमत की है और उन्होंने भी कभी पहाड़ियों की सपोर्ट खुलकर नहीं की, जब हालांकि पहाड़ी कबीले के लोग उनको वोट करते रहे, उन्होंने हमेशा हमें votebank की तरह यूज़ किया। आज़ाद साहब की पार्टी नई नई आई है और उन्होंने, आज़ाद साहब ने आज तक खुलकर पहाड़ियों की मुखालफत की है जब तक वो दिल्ली में रहे। एक बहुत बड़े लीडर ने कहा था कि जब तक गुलाम नबी आज़ाद दिल्ली में है तब तक पहाड़ियों को एसटी स्टेटस नहीं मिल सकता। अब रही बात अपनी पार्टी को सपोर्ट करने की, तो हमने ये सोचा कि ऐसी पार्टी जिसने पहली बार पहाड़ी कबीले के एक लीडर को नुमाइंदगी दी है, कैंडिडेट बनाया है, अपना प्रत्याशी बनाया है कि वो इलेक्शन तो लड़े, जीत हार बाद में डिसाइड होगी, पहले इलेक्शन लड़ने के लिए तो खड़ा हो। <clears throat> अठारह लाख वोट है इस कॉन्स्टिट्यूंसी में, तो क्या पीडीपी को, नेशनल कॉन्फ्रेंस को या आज़ाद साहब की पार्टी को कोई पहाड़ी कैंडिडेट नहीं मिला? ज़फ़र मन्हास साहब हमारी कम्युनिटी से हैं, उन्होंने पहाड़ियों के लिए बहुत काम किया, लिटरेचर पे काम किया, दो सौ से ज़्यादा उन्होंने बुक्स लिखी हैं। तो हमारी लोगों ने हमें कहा कि अगर हमारा अपना कैंडिडेट है तो हम उसको सपोर्ट करेंगे। जहाँ तक रही बाकी फॉर्म्स की बात, जिन्होंने कोई पीडीपी को सपोर्ट कर रहा, कोई किसी को कर रहा, आपने बात की कि पहाड़ी बढ़ गए हैं, मैं आपको बात बताऊँ, मैं सभी लीडरों की हम रिस्पेक्ट करते हैं जो हमसे सीनियर हैं। सियासत में आइडियोलॉजी का फ़र्क होता है, कोई उसको मानता है, कोई उसको मानता है। कुछ सेल्फ स्टाइल लीडर जो कल तक बीजेपी को ये जाके कहते रहे कि हम झोलियां भर के वोट देंगे, आप हमें एसटी दें, और आज वो अपने ही कैंडिडेट को सपोर्ट नहीं कर रहे, वो पीडीपी को सपोर्ट कर रहे हैं। वो लोग जो पिछले चालीस साल पहाड़ी कबीले की नुमाइंदगी करते रहे और पहाड़ी स्पीकिंग के नाम पे शेड्यूल ट्राइब स्टेटस मांगते रहे, वो कई बड़े बड़े हमारे वकला हजरात हैं, कई दूसरी बड़ी शख्सियात हैं, उनको पता भी था कि स्पीकिंग कोई क्राइटेरिया नहीं है शेड्यूल ट्राइब स्टेटस का, फिर भी पूरी कौम को बरगलाते रहे और अपनी लीडरी चमकाते रहे और एसटी मांगते रहे। हमने जब ये बेड़ा उठाया पहाड़ी ट्राइब एसटी फोरम ने, तो रिजल्ट आपके सामने है, पहाड़ी एथनिक ग्रुप को एसटी मिल गया और वो आज हम ग्राउंड पे हैं, हमारे लोग खुश हैं, हमारे नौजवान, हमारी आने वाली जनरेशन को इसका फ़ायदा होने वाला है। इसलिए पहाड़ी कबीला एकजुट है, जिस तरफ हम जाएंगे एक तरफ जाएंगे और जिस जिस तरफ पहाड़ी कबीला खड़ा होगा वो कैंडिडेट जीतकर पार्लियामेंट में जाएगा।
लेकिन इस वक्त जिस तरीके से मैंने पहले भी आपसे सवाल किया कि स्प्लिट्स बने हुए हैं, अब कैसे आप लोगों को जोड़ेंगे? क्योंकि आ, कुछ लोग अभी भी ये कह रहे हैं कि अगर कैंडिडेट भारतीय जनता पार्टी ने अपना उतारा होता इस सीट पर तो हो सकता था कि हम भारी अक्सरियत से भारतीय जनता पार्टी को जीत भी दिलाते, लेकिन कैंडिडेट ना उतारने का ये नुकसान हुआ कि लोगों के पास कोई अच्छा ऑप्शन नहीं था, चेहरा नहीं था। अब लोग उन्हीं जमातों में जा रहे हैं जिससे वो मुंसलिक थे पहले से। इसको किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, ये देखना है पब्लिक ने, वोटर ने। वोटर हर लीडर का किरदार देखेगा कि पिछले तीन चार साल में उनका किरदार क्या रहा और आज क्या किरदार रहा। अगर भाजपा ने कैंडिडेट उतारा होता तो बात और थी, उस पर हम बात नहीं करते क्योंकि भाजपा इस वक्त इलेक्शन में नहीं है। तो जो बची हुई पार्टियां हैं उसमें से हमें बेस्ट चूज़ करना है, जो हमारे साथ खड़ा होगा, जो हमारी बात करेगा, जिनको हमने ऑलरेडी जाना हुआ है, पहचाना हुआ है, जिनको वोट दे के देखा हुआ है, उनको फिर से हम वोट नहीं दे सकते।
हम क्यों किसी को यहाँ से अपना वोट दे के जिता के दिल्ली भेजें जो वहाँ जाके फिर से हमारी मुखालफत शुरू कर दे? हमारे साथ पहले ही बढ़िया साजिशें हुई हैं, अब नई साजिश के लिए हम खुद ही अपना बंदा तैयार करके उसको दिल्ली भेजें कि जाओ वहाँ जाके आप हमारी जनरेशन का गला काटो, वो तो हम नहीं होने देंगे। हमारे नौजवानों को आज एक होप मिली है कि एसटी के मिलने से वो नौकरियों में आगे आएंगे, उनको स्कॉलरशिप मिलेगा, वो पढ़ेंगे, उनको अच्छी एजुकेशन मिलेगी। तो क्या हम ये करें कि फिर से किसी ऐसे इंसान को यहाँ से जिता के भेजें, वो जहाँ जाके कोई दूसरा प्रोपोगंडा इस्तेमाल करे और हम रजौरी पुंछ भी उसी ज़ुमरे में आ जाए? आप पीडीपी की बात करें, आप नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात करें, वो तो पहले ये कहते हैं कि हिंदुस्तान से बात करने से पहले आप पाकिस्तान से बात करें, आप चाइना से बात करें। रजौरी पुंछ ने तो कभी ऐसी बात नहीं की। तो क्या हम अपना ऐसा मेंबर पार्लियामेंट चुन के भेजेंगे जो वहाँ जाके हमें उस ज़ुमरे में खड़ा करे जो श्रीनगर के साथ खड़ा करे? नहीं, हमें डेवलपमेंट चाहिए। हमें एसटी मिल गया है, हमने इससे आगे बढ़ना है। हमने एक नया रजौरी पुंछ का सपना देखा है। हमें आने वाले समय में बीस सौ छब्बीस में फिर से डिलिमिटेशन होगी, हदबंदी होगी। हमें नई अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी चाहिए, पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी रजौरी पुंछ की नई अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी होनी चाहिए। हमें वो लीडर चाहिए वो जहाँ वहाँ जाके ये वकालत करे। हमें वो लीडर चाहिए जो जम्मू से पुंछ तक हमें रेलवे ट्रैक की बात करे, फोर लाइन नेशनल हाईवे की बात करे, ट्राइबल हॉस्टल्स की बात करे। हमारे दोनों डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट हैं, आए दिन वहाँ फायरिंग होती है, इन्फिल्ट्रेशन होती है। जो हमें बॉर्डर पर रहने वाले लोगों की सिक्योरिटी प्रोवाइड करे, हमें वो लीडर चाहिए। जो हमारे रजौरी पुंछ के नौजवान हैं, जो जिनको स्पेशल पैकेजेस की ज़रूरत है कि गवर्नमेंट उनके लिए कुछ स्पेशल करे, उनकी नौकरियां लगें, उनकी अपलिफ्टमेंट हो, हमें वैसे लीडर चाहिए, ना कि वो दिल्ली में जाके कोई दूसरा अपना एजेंडा चलाएं और हम भी उसी ज़ुमरे में जाके खड़े हो जाएं।
अच्छा, आपने डिलिमिटेशन की बात की, मौसमी सूरत हाल को देखते हुए पाँच मई से जो है इंतखाबात जो हैं पुंछ राजौरी अनंतनाग सीट पे होने थे वो सत्ताईस मई को कर दिए। और क्या ये चीज़ पहले नहीं देखी गई जब डिलिमिटेशन हुआ पुंछ राजौरी को अनंतनाग के साथ जोड़कर, क्योंकि मुगल रोड अक्सर बंद रहती है, मौसमी सूरत हाल ख़राब रहती है, या हम इस तरीके के हालात देखिए कश्मीर के अक्सर जो है वो तनावपूर्ण रहते हैं, तो क्या लगता है कि पुंछ राजौरी को डिलिमिटेशन के बाद बहुत नुकसान नहीं हुआ?
यकीनन ये बात सच है कि रजौरी पुंछ को अनंतनाग के साथ लगा के वहाँ से, चूँकि हमारा एक ही रास्ता है और मोस्टली वो रास्ता बंद ही रहता है, अभी भी इस वक्त भी मौसम मई के महीने में वो रास्ता बंद है, तो दो महीने के लिए एक लिए खुलेगा, फिर से बरसात के बाद बंद हो जाएगा। ये इलेक्शन कमीशन को सोचना चाहिए था, लेकिन मुझे लगता है चूँकि पाँच सीटें उन्होंने पार्लियामेंट की बनाई हैं तो अठारह अठारह असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी डिवाइड की हैं, तो वैसा ही आएगा। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि हमें दो साल के बाद फिर से पूरे मुल्क में डिलिमिटेशन होनी है, हदबंदी होनी है, तो उस वक्त जो हमारा नुमाइंदा हो वो ये बात करे कि रजौरी पुंछ को इधर लगा के एक नई सीट बनाई जाए जिस पे हमारा कल का अपना नुमाइंदा हो, तो वो बात करने वाला हमें चाहिए ना। कश्मीर वाला हमारी कभी बात नहीं करेगा, क्योंकि मन्हास साहब हमारी कम्युनिटी से हैं, पहाड़ी कम्युनिटी से हैं, एक जी शोर शख्सियत हैं, पहाड़ियों के लिए काम किया है।
हम्म। पर वो भी तो शोपियां में ही
रजौरी पुंछ के नहीं, लेकिन वो उनका ओरिजिन रजौरी पुंछ से है, पहाड़ी हैं, वो हमारी बात करेंगे।
हम्म।
हमारी उनसे बात हुई है कि कल जब आप जीत के जाएं तो ये हमारा ये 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 हमारे डिमांड्स हैं, इसको आपने प्रायोरिटी पे रखना है।
हम्म। हम्म। अच्छा, एक चीज़, मुगल रोड का जो मामला है इस वक्त उठा है, अब कह रहे हैं कि उसकी डेवलपमेंट होनी है, ये बात पहले क्यों नहीं जो है सामने आई? पहले ये मसला क्यों नहीं उठाया गया? अब ही क्यों, इलेक्शन के टाइम पे ही क्यों मुगल रोड याद आती है?
देखिए, अभी चूंकि इलेक्शन सर पे थे तो बर्फ़बारी हो गई। देखिए, अमूमन ऐसा मौसम इस वक्त नहीं होता, क्योंकि ये मौसम ज़मींदारी का मौसम है, फसल बीजनी है, फसल काटनी है, बारिशें कम होती हैं, इस वक्त बारिश हो रही है, ये अपनी अपनी किस्मत की बात भी है।
हम्म।
तो मैं जहाँ तक मेरा मानना है कि इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन आगे करके बहुत ठीक किया। अगर सात मई को इलेक्शन होते तो कंपेन नहीं हुई थी, लोगों तक कैंडिडेट नहीं पहुंच पाए थे। अब थोड़ा मौसम ठीक हुआ है और दस दिन में मौसम खुलेगा तो इधर के कैंडिडेट उधर, उधर के इधर आके अपनी कंपेन कर पाएंगे। और इसीलिए हमने, मैंने फिर कहूँगा कि हमें सारी उम्र इस सीट पे नहीं रहना कि हमें हर जब भी इलेक्शन आए तो मुगल रोड बंद हो जाए, तो इसलिए हमें अपनी सीट चाहिए और इसके लिए हम फाइट करेंगे। इसीलिए हमने ज़फ़र मन्हास साहब को चुना है कि जिनसे हमने बात की है, डेलिब्रेशन की है, डिस्कशन की है कि ये ये हमारे मुद्दे हैं रजौरी पुंछ के, अगर आप इन पे बात करोगे तो हम आपके साथ खड़े हैं।
अच्छा, बहैसियत अगर मैं देखूं कि आप भारतीय जनता पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं इस वक्त, तो आपको क्या लगता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का ये जो मुलतवी करने का एक फ़ैसला था इलेक्शंस को, ये कोई साजिश थी? जिस तरीके से अपोजिशन कह रही है कि बहुत अच्छी कंपेन चल रही थी, हम पीडीपी की बात करें या नेशनल कॉन्फ्रेंस की, उसको देखते हुए ये फैसला जो है वो बदला गया।
देखिए, पहली बात है कि मैं पहाड़ी ट्राइब एसटी फोरम से हूँ, भाजपा का कैंडिडेट इस सीट पे नहीं है। जहाँ तक नेशनल कॉन्फ्रेंस या पीडीपी का ये कहना है, देखिए सिर्फ दो जमातें इलेक्शन नहीं लड़ रही, बहुत सारे इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स भी इलेक्शन लड़ रहे हैं जिन्होंने अपनी कंपेन करनी है।
हम्म। हम्म।
कंपेन करने का हक तो सबको है। जब तक जिस दिन तक पोलिंग होती, सबके पास इतने रिसोर्सेज नहीं है कि वो डेली जम्मू से घूम के इधर से घूम के वहाँ जाएंगे, कंपेन करेंगे, फिर इधर आएंगे।
हम्म।
ठीक है, नेशनल कॉन्फ्रेंस के पास वर्कर हैं, उनके पास पूरी मशीनरी है, पीडीपी के पास है, वो हुकूमतों में रहे हैं। लेकिन जो बाकी इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं, जब ऐसी पार्टी हैं जिनके पास इतना रिसोर्स नहीं है, उन्होंने तो कंपेन करनी है, उनका भी तो राइट बनता है।
हम्म।
इलेक्शन कमीशन सबको देखना है।
बीजेपी की बात नहीं कि बीजेपी की सुन के इलेक्शन कमीशन इलेक्शन कमीशन ने एक प्रॉपर रिपोर्ट मंगाई है जिसपे अगर 22 कैंडिडेट है तो 12 या 15 के साइन है उस पर, जिन्होंने कहा कि इलेक्शन को आगे किया जाए, हम कंपेन नहीं कर पाए। तो ये तो सामने बात है। पच्चीस दिन, पच्चीस अप्रैल तक उन्होंने रिपोर्ट मांगी थी फर्स्ट अप्रैल से, तो जिसमें 21 या 20 दिन रोड बंद रही तो कंपेन कैसे होगी? इसलिए ये बहुत अच्छा फैसला है। जब तक इलेक्शन होते 25 मई तक, तब तक और मौसम खुल जाएगा और अच्छी कंपेन होगी, लोगों को पता चलेगा उनके पास क्या क्या किसी कैंडिडेट का क्या मंशूर है, वो लोग देख के वोट करेंगे।
अच्छा, आखिरी बात कि आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें जो है बात आखिरी क्या हुई है कि क्या अब ये फोरम भारतीय जनता पार्टी को या अपनी पार्टी को जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी सपोर्ट कर रही है, तो क्या आगे राय अमल होगा इसका?
नहीं, देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने अभी ओपनली अपनी पार्टी की सपोर्ट शायद नहीं किया, ऑफिशियली नहीं की है उन्होंने। वैसे भारतीय जनता पार्टी ने इस कॉन्स्टिट्यूंसी पे अपने इंचार्ज वगैरह बनाए हुए हैं, लेकिन मैंने किसी का बयान ओपनली प्रेस कॉन्फ्रेंस करके नहीं सुना कि हम उनकी सपोर्ट कर रहे हैं। ये पहाड़ी ट्राइब एसटी फोरम की ज़ाती राय है। हमने अपनी कैडर से, अपने पहाड़ी कबीले से बात करके ये एक फैसला किया कि हम अपनी पार्टी के कैंडिडेट को सपोर्ट करेंगे, ज़फ़र मिन्हास को सपोर्ट करेंगे, क्योंकि हमारा साढ़े पाँच लाख प्लस वोट है सीट पे, और मुझे पूरी उम्मीद है कि जो फैसला पहाड़ी ट्राइब एसटी फोरम ने लिया है, पूरा पहाड़ी कबीला एक तरफा होकर एक कैंडिडेट को वोट डालेगा और हम जीतेंगे इलेक्शन।
चलो, बहुत शुक्रिया अपना वक्त देने के लिए। ये थे हमारे साथ Adv Gurdev Singh Thakur जी, जिनका कहना था कि पहाड़ी कबीला जो है एक ही आवाज़ पर एक साथ होकर, एकजुट होकर किसी एक ही कैंडिडेट को जो है वो हिमायत देगा, लेकिन इसका क्या नतीजा होगा ये आने वाला वक्त ही बताएगा।